नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो देखिए दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर यहाँ पर हो सकती है जो कि आपको मेरे स्क्रीन डिस्प्ले पर दिखाई दे रही है। जी हाँ दोस्तों, latest news UP triple S C की वो तो चलती ही रहेंगी, वो तो रोज़ का ही काम है, क्योंकि भर्तियाँ लगातार ऊपर नीचे उथल पुथल हो रही हैं। लेकिन इसी उथल पुथल के बीच एक बड़ा पीएम मोदी का एक मास्टर स्ट्रोक सामने आया है, वो को OPS को लेकर, ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर सामने आ चुका है। तो यहाँ पर देखने को मिल सकता है कि नई पेंशन योजना को रद्द कर पुरानी OPS लागू कर सकती है केंद्र सरकार। तो देखते हैं इन दावों में कितनी सच्चाई है। भूपेश बघेल, हुड्डा, राजीव शुक्ला के साथ एक बैठक जारी हुई थी, जिसमें कल ये निर्णय लिया गया है, जिन्होंने गवर्नर के साथ प्रभारियों के साथ मिलकर सरकार का ये दावा पेश किया है कि सरकार नई पेंशन योजना को रद्द करके पुरानी पेंशन को लागू कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर देख लेते हैं कि उसमें कुछ और भी दिया गया है या फिर नहीं। ठीक है, पीएम मोदी का एक और मास्टर कोट OPS को लेकर और जल्दी कर्मचारियों के हित में केंद्र ले सकती है एक बड़ा फैसला। जैसे ही केंद्र इस फैसले को लेगी, उत्तर प्रदेश में भी और बाकी अन्य सभी राज्यों में भी ये फैसला लागू हो जाएगा। प्रतिभा या विक्रमादित्य को सीएम बनाने की मांग के सूत्रों को लेकर यहाँ पर जो उसके बाद मीटिंग मीटिंग की गई है, उस मीटिंग में ये निर्णय लिया गया है। नीचे लेकर चलते हैं कि मोदी के इशारा खुलेगा पुरानी पेंशन का पिटारा। जी हाँ दोस्तों, ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर यहाँ पर सबसे बड़ी कल से खबर यह ट्रेंडिंग में छाई हुई है और ये न्यूज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ डी टू एच की, यहाँ पर सात बजकर तीन बजकर ओ सॉरी सात बजकर तीन मिनट के पी एम पर। ठीक है, उसके नीचे थोड़ा मैं लेकर चलता हूँ कि उसमें एक चीज़ और बताई गई थी, यहाँ पर मैं नीचे देख लेता हूँ। यहाँ पर जैसे ही कल मीटिंग हुई तो 16, यहाँ पर मैं थोड़ा सा नीचे लेकर चलता हूँ यहाँ, हाँ हाँ दोस्तों ये देखिए, प्रभारियों ने गवर्नर से मिलकर सरकार के दावे को पेश किया है, जिसमें उन्होंने इस बात का इशारा किया है। और उससे पहले हमारी जो बुढ़िया माता जी है सीता निर्मला रमन, उन्होंने भी इस बात का इशारा किया था और उससे पहले अनुराग जी ने भी बताया था कि OPS के लिए हमारे निर्णय का इंतजार करें। और उसके बाद एक छोटी सी लेटेस्ट न्यूज़ यहाँ पर सीता निर्मला जी के द्वारा दी गई थी कि केंद्र सरकार जल्द ही पुरानी पेंशन को लागू कर सकती है। तो देखिए, फिलहाल तो आज तक की सबसे बड़ी खबर OPS को लेकर की थी, एनपीएस को बंद कर दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको दोस्तों एक चीज़ बता दूं कि जो एनपीएस में आपका पैसा था उसका क्या होगा, तो वो आपका जीपीएफ यानी कि OPS में उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा और आपके जीपीएफ खाते में वो पैसा चला जाएगा और आपका एनपीएस बंद हो जाएगा और यहाँ पर आपका OPS लागू हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर करें। उसके बाद भर्तियों की और यूपी ट्रिपल सी की जानकारी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे, जो कि अब से दो घंटे बाद रिलीज कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, वेलकम.